आज के हमारे इस video का topic feeder and transmission line difference, मतलब कि feeder और transmission line में क्या अंतर होता है। दोस्तों यह video ELECTRICAL से जुड़े सभी स्टूडेंट के लिए और साथ में जो भी ELECTRICAL के वर्क करते हैं उन सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि transmission line और feeder से जुड़े कई सवाल हमसे इंटरव्यू के अंदर भी पूछे जाते हैं और साथ ही साथ हमको प्रैक्टिकल लाइफ में भी पता होना काफी जरूरी है। तो दोस्तों बिना ज्यादा देरी करे आज के छोटे से video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों video के स्टार्टिंग में ही सबसे पहली चीज मैं आपको यह बता दूं कि हमारा जो feeder होता है और हमारी जो transmission line होती है, ये दोनों ही हमारे एक तरह के कंडक्टर है। और कंडक्टर का काम क्या होता है? कंडक्टर का काम होता है हमारे इलेक्ट्रिसिटी को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना। तो पहली चीज आपको यही ध्यान रखनी है, ये दोनों ही हमारे नॉर्मल वायर है जिसका उपयोग हमारे इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने में किया जाता है। अब लेकिन इन दोनों में जो अंतर पैदा हो जाता है वो इनके यूजेस के ऊपर आ जाता है कि आखिर इन्हें कहाँ यूज किया जाता है। तो दोस्तों अगर हम सबसे पहले feeder की बात करें तो feeder का उपयोग हमारे डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। अभी हम इसी पॉइंट को और भी अच्छे एक डायग्राम की मदद से समझ लेंगे ताकि आपको भविष्य में कभी भी कंफ्यूजन पैदा ना हो। लेकिन दोस्तों उसके पहले एक मिनट हम आज के इस स्पॉन्सर को धन्यवाद देना चाहेंगे जो कि अनअकैडमी एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है। दोस्तों इस video के माध्यम से अनअकैडमी यह बताना चाह रहा है कि अनअकैडमी ELECTRICALENGINEERING के सभी स्टूडेंट के लिए तीन टेस्ट सीरीज को करा रही है। यह तीनों जो टेस्ट है ये तीनों पूरी तरीके से फ्री टेस्ट है। इसके अलावा जो भी इस फ्री टेस्ट में नंबर 25 तक की पोजीशन को हासिल करता है उसको अनअकैडमी के द्वारा अमेजॉन के दो हज़ार, पंद्रह सौ और एक हज़ार रुपए के गिफ्ट वाउचर भी दिए जाएंगे। वैसे तो दोस्तों यह जो टेस्ट सीरीज है ये इंजीनियरिंग के सभी स्टूडेंट के लिए निकाली गई है, लेकिन मैं अभी आपको सिर्फ ELECTRICAL की बताऊं तो ELECTRICAL के अंदर पहला टेस्ट 14 नवंबर को होगा, दूसरा टेस्ट 21 नवंबर को और तीसरा टेस्ट 28 नवंबर को होगा। और स्टार्टिंग के टॉप 25 स्टूडेंट को जो प्राइजेस मिलेंगे वो तीनों के लिए अलग अलग मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों इस टेस्ट सीरीज के अंदर जो भी क्वेश्चन आएंगे उन सभी के चांसेस गेट 2021 में आने के काफी ज्यादा है, क्योंकि यह जो टेस्ट सीरीज है यह टेस्ट सीरीज गेट 2021 को ध्यान में रख के ही बनाई गई है। तो अगर आप में से कोई भी इस टेस्ट सीरीज में इनरोल करना चाहता है तो इसके लिए आप इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक को चेक कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको साथ ही बता दूं यह जो टेस्ट सीरीज है यह टेस्ट सीरीज आप ऑनलाइन भी दे सकते हैं और साथ साथ आप इसे ऑफलाइन भी दे सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी के बाद में अब हम वापस हमारे टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं और हम इस feeder और transmission line को इस डायग्राम की मदद से समझ लेते हैं। तो दोस्तों कुछ दिनों पहले ही मैंने एक सब स्टेशन के ऊपर video को बनाया था। उस video के अंदर मैंने आपको बताया था कि हमारी जो बिजली जनरेट होती है वो सबसे पहले पावर प्लांट में बिजली जनरेट होगी। यहाँ पे पावर प्लांट पे हमारा एक सब स्टेशन लगाया जाता है जिसको बोलते हैं हमारा जनरेटिंग सब स्टेशन। इसके बाद में जो जनरेटिंग सब स्टेशन होता है यहाँ से हमारे ट्रांसमिशन वायर को उपयोग में लिया जाता है जो कि हमारे बिजली को दूसरे शहर में ले जाने का काम करती है। तो दोस्तों ये जो जनरेटिंग सब स्टेशन है इससे जो हमारा वायर उठेगा, हमारा जो वायर लेके जाएंगे यहाँ से, वो हमारा जो वायर कहलाएगा वो हमारा transmission line वायर ही कहलाएगा। तो दोस्तों हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन होता है जिसे हम पावर सब स्टेशन भी बोलते हैं, यहाँ तक हमारे जितने भी ट्रांसमिशन के वायर आ रहे हैं उसे हम transmission line ही बोला करते हैं। और नेक्स्ट अगर हम feeder की बात करें तो हमारा जो भी डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन के बाद में जो भी हमारी Line निकलती है उससे हम feeder बोलते हैं। जैसे कि अगर आप देखेंगे हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन है इसके बाद में हमारी दो Line निकल रही है, नंबर वन और ये हो गई हमारी नंबर टू। तो इसको हम क्या बोलेंगे, feeder ए, feeder बी या फिर feeder वन, feeder टू। और दोस्तों इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी कुछ चीजें feeder और transmission line से जुड़ी पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज, हमारी जो feeder होता है ना, इस feeder को कहीं कहीं पर distribution line भी बोला जाता है, जो कि बिल्कुल भी गलत नहीं है, आप इसे distribution line भी बोल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सेकेंड चीज, अगर हम इनकी लेंथ की बात करें तो हमारी जो feeder होती है वो feeder ज्यादा लंबी लेंथ की नहीं होती। feeder की लेंथ ज्यादातर चार से आठ किलोमीटर तक की होती है, इससे ज्यादा आपको feeder देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम feeder के वोल्टेज की बात करें तो feeder Line के अंदर जनरली 11 KV के वोल्टेज को ट्रांसमिट किया जाता है, लेकिन कहीं कहीं पे आप 33 KV को भी देख सकते हैं। अगर मैं आपको feeder Line को और भी अच्छे एग्जाम्पल से बताऊं तो आप देखेंगे हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन होता है उस डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन से कई बार तो हमारे घरों के लिए Line निकाल दी जाती है। तो घरों के लिए जो Line निकलती है वो अधिकतर 11 KV में होती है और जो 11 KV की Line होती है ये हमारी जाके जुड़ती है DTR के पास, मतलब हमारे डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर जो कि हमारे ELECTRICAL पोल पे लगे रहते हैं। लेकिन दोस्तों कई बार क्या होता है, हमारे डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन से हमारी जो कंपनी होती है उस कंपनी को भी Line जाती है। तो अगर कहीं पर हमारी कंपनी कोई बड़ी लोड को कंज्यूम कर रही है तो वहां पे अधिकतर केस में 33 KV को ट्रांसमिट किया जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, feeder Line के अंदर हमारे जनरली जो वोल्टेज होते हैं वो हमारे 11 KV और 33 KV होते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक और काफी सिंपल और काफी जरूरी चीज कि अगर आपसे सिर्फ एक Line में पूछा जाए कि feeder Line किसे कहा जाता है तो आप बोलेंगे वह Line जो कि हमारे डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन और कंज्यूमर को आपस में जोड़ती है, उस Line को feeder Line या फिर distribution line कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसी के आगे अगर हम transmission line की बात करें तो transmission line किसे कहा जाता है, तो दोस्तों जो भी हमारी जनरेटिंग स्टेशन में इलेक्ट्रिसिटी मिलती है वहां से लेके हमारी इलेक्ट्रिसिटी को डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन तक पहुंचाने का जो भी काम करती है वो हमारी transmission line ही करती है। इसके बाद में अगर हम लेंथ की बात करें तो transmission line हमारे 80 किलोमीटर से लेकर 240 किलोमीटर या फिर इससे भी ज़्यादा की होती है। इसके बाद में नेक्स्ट अगर हम transmission line के वोल्टेज की बात करें तो यहाँ पर वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा होते हैं, जैसे कि 66 KV, 132 KV, 220 KV, 440 KV, 720 KV, मतलब कि कहीं ज़्यादा high voltage transmission line में आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यही कुछ मुख्य difference feeder और transmission line में होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप फ्री टेस्ट देकर आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग और साथ ही में कुछ गिफ्ट वाउचर को जीतना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इस टेस्ट सीरीज के लिए फ्री में इनरोल कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर ELECTRICal video तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ELECTRICal के वीडियो अगर आप hindi में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।